ऋषभ जी मुंबई से बैंक में जॉब करते हैं। उन्होंने पूछा है, परिवार में घर गृहस्थी में रहते हुए साधना के मार्ग पर कैसे चलूं? मेरे घर वाले मेरी साधना को समझते नहीं हैं और सहयोग के बदले विरोध ही करते हैं। बार बार कोशिश करने के बावजूद भी ऐसा लगता है कि यहाँ मेरी साधना में गति नहीं हो रही। ऐसी स्थिति में क्या करूँ?
कोई एक ऐसा व्यक्ति मुझे ढूंढ के बताइए, इतिहास में सर्च कीजिए जाके, जिसके परिवार वालों ने सपोर्ट किया उसकी साधना में। ऐसा कभी किसी के साथ हुआ नहीं है। और ऐसा नहीं कि ये आप ही के परिवार वाले ज़्यादा दुष्ट हैं जो आपकी साधना को में ऑपोजिशन ला रहे हैं। ये प्रकृति का नियम है। जी हाँ, आप बुद्ध की साधना देखें, परिवार वालों ने अपोज किया था, साथ तो नहीं दिया, इसलिए उनको जाना पड़ा था। ये प्रकृति का नियम है, मैंने बोला। क्यों बोला? इसके इसके रीजंस हैं। दो ऑपोजिट्स हैं जीवन में, सहयोग और विरोध। ये हमारी ईगो है, हमारा अहंकार है जो बोलता है कि भाई अगर मैं सही रास्ते पे चलने लगा हूँ, जो मुझे सही रास्ता लग रहा है, तो सारी दुनिया को मेरे को सहयोग देना चाहिए, लोगों को खड़े होकर मेरा स्वागत करना चाहिए, तालियां बजानी चाहिए कि अरे वाह, आप तो साधना के मार्ग पे चल पड़े। ऐसा कोई नियम नहीं है। और प्रकृति ने ये सही ही किया है कि आपको विरोध मिल रहा है। ये सुनने में आपको बात थोड़ी अजीब सी लगेगी, क्योंकि जैसा मैंने पहले बोला, जीवन में दो ऑपोजिट फोर्सेस हैं, सहयोग की और विरोध की। और कोई भी पेड़ जिसको अपनी जड़ों को मजबूत करना है, अगर आंधियां नहीं चलेंगी तो वो जड़ें मजबूत नहीं होंगी, खोखला, हल्का, ढीला, कमज़ोर रह जाएगा वो वृक्ष। प्रकृति चाहती है कि साधना में आपकी जड़ें मजबूत हों, और वो मजबूती के लिए थोड़ा विरोध ज़रूरी है। अगर सब जगह से आपको सपोर्ट मिलने लगेगा, एनकरेजमेंट एनकरेजमेंट मिलने लगेगी, तो ये जो विरोध, जो नेगेटिव फोर्स है जो आपकी जड़ों को मजबूत करती है, जैसे हम शरीर के विज्ञान में देखते हैं ना, जब कोई बाहर से नेगेटिव वायरस हमारे शरीर में आता है तो शरीर की इम्यूनिटी बढ़ जाती है। शरीर की इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए बाहर से पैथोजन का आना बड़ा ज़रूरी है, यानी उस विरोध का आना शरीर में बड़ा ज़रूरी है। अगर विरोध नहीं आया शरीर में तो आपकी इम्यूनिटी कभी अच्छी नहीं बनेगी। इसका प्रमाण ये है कि कभी भी जब भी आप देखते हैं कि कुछ विदेशी मित्र पहली बार भारत में आते हैं तो सबसे पहले आते ही जो होता है ना, उनका पेट खराब हो जाता है। पेट इसलिए ख़राब होता है क्योंकि यहाँ के वातावरण में जिस तरह के पैथोजेंस हैं, उनके शरीर में उसको डील करने की इम्यूनिटी नहीं है। उनके जीवन में शायद उनको पैथोजन से उतना विरोध नहीं मिला, उन्होंने बहुत सैनिटाइज करके रखा अपना एटमॉस्फेयर।
साधना में भी यही रूल अप्लाई होता है। आपको सैनिटाइज एनवायरनमेंट नहीं चाहिए जहाँ हर चीज़, हर व्यक्ति आपको सपोर्ट कर रहा है। आपको ज़रूर ऐसे लोग चाहिए जो आपका विरोध करें। उसी से तो पता चलेगा कि आपका रिजॉल्व कितना है परमात्मा को पाने का, आपके भीतर की पुकार कितनी है। और दूसरा नियम भी बताता हूँ आपको, जितना विरोध होता है उतना आपके भीतर की प्यास बढ़ती है। ये हमारे यंग मित्र अच्छी तरह से जानते हैं। जब वो स्कूल कॉलेज बड़े होते हैं, उनका प्रेम होता है किसी से। जितना ऑपोजिशन मिलता है लोगों से उनको प्रेम में, उतना उनका प्रेम उनको फील होता है कि गहरा हो रहा है। तो opposition is not always bad. हाँ, इस नियम को आप याद रखिएगा। दूसरी बात, परिवार वालों के अगेंस्ट जाने का साधना का पथ नहीं है। और एक हाउस होल्डर के लिए, एक पारिवारिक व्यक्ति के लिए यस, साधना करना कठिन है, क्योंकि विरोध हैं, ऑपोजिशंस हैं, आपने जीवन में बहुत सारे जंजाल बना रखे हैं, अब आपको उनको डील करना है। वो कर्म तो आप नहीं किए, आपने विवाह किया, घर वालों से कुछ एक्सपेक्टेशंस रखी, इसी तरह घर वाले भी आपसे कुछ एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। तो हाउस होल्डर के लिए साधना पथ थोड़ा कठिन तो है। तो क्या किया जाए? पहला रूल, इस विरोध का विरोध मत करना। ये पहला नियम है, क्योंकि अगर विरोध का विरोध करने में लग गए तो ये ऊर्जा आप अपनी व्यय कर रहे हो। You wasting your life energy. Don't do that. Accept कर लो इस विरोध को और समझ लो, मान लो कि प्रकृति ने गठा है आप ही के भले के लिए, ताकि आपकी साधना में रिजॉल्व, लॉन्गिंग, जड़ें मजबूत हो पाएं। तो एक्सेप्ट दिस. माता पिता के प्रति, घर वालों के प्रति कोई निकार नकार ना हो, कोई नेगेटिव भाव ना हो हमारे हृदय में। ये पहला नियम। दूसरा नियम, अब घर परिवार के माहौल में साधना करना, ध्यान में बैठना, आप जो भी जिस भी साधना के पथ पे हैं, बहुत बार मौका नहीं मिलता, ये बात एकदम सत्य है और इसका हमें कुछ तोड़ चाहिए। रामकृष्ण परमहंसा, उनके ज़्यादातर जो भक्त थे, डिसाइपल्स थे, वो सब हाउस होल्डर्स थे। और रामकृष्ण एक ही बात बोलते थे उनको, हर महीने कम से कम दो तीन दिन का समय निकालो, जब आप उन दो तीन दिन फुल टाइम सारी ऊर्जा, सारा प्रयास, सारा समय अपनी साधना को देंगे।
और तीस दिन में अगर आप दो दिन छुट्टी मांगते हो घर वालों से तो मेरे देखे कोई घर वाले मना नहीं करेंगे इस बात के लिए। तो वो दिन, दो दिन निकालिए अपने जीवन में से हर महीने। जाओ किसी गुरु के पास, जाओ किसी गुरु के आश्रम, जाओ किसी नदी के पास, झरने के पास, जंगल में, पहाड़ में, जहाँ आपको सुविधा हो। और इन दो दिन याद करो अपनी साधना को, भीतर जाओ, गहरे जाओ, अपनी चेतना को किसी भी बाहर के विषय में मत लगने दो इन दो दिन। और आप देखोगे कि ये दो दिन की हर महीने की साधना इतना बल देगी कि बाकी अट्ठाईस दिन आप परिवार में रहते हुए भी अपना समय निकाल लिया करोगे। जब जैसे ही आप आंख बंद करोगे, आप कनेक्टेड होगे अपनी साधना अपने परमात्मा के साथ। अगर आपने इस नियम को अपने जीवन में उतारा तो ये जो आज अपेरेंट दिखने वाले ऑपोजिशंस हैं, ये सब आपकी सपोर्ट में आने लगेंगे। आपको ये दिखने लगेगा कि कैसे इस सो कॉल्ड नेगेटिव ऑपोजिशन ने आपकी साधना को बल दिया है और इस बल के बिना साधना हो नहीं सकती। तो भीतर हृदय में धन्यवाद का भाव रखना इस इस ऑपोजिशन के प्रति और हर महीने अपने अपने पारिवारिक जीवन में से कम से कम दो दिन निकालना, जिन दो दिन आप सिर्फ और सिर्फ साधना में रत रहोगे, जिस साधना पथ पे भी आप चल रहे हो। और उन दो दिन कोशिश करना कि आप नेचर के पास के किसी स्थान पे हो, क्योंकि नेचर बहुत हील करता है आपको। आपको बहुत सारे सोए हुए अपने पुराने अनुभवों को जगाने में मदद करता है, आपको याद दिलाने में मदद करता है कि आपके भीतर भी उसी परमात्मा का स्वरूप विराजमान है। भूल गए वो बात अलग है, याद भी आ जाएगा। तो नेचर बहुत सहयोगी है वो याद दिलाने में, इसलिए दो दिन घर से बाहर नेचर के साथ, दैट्स द रूल. और साथ में थोड़ा सा एक जो तीसरा नियम है, specially for the house holders, आपका फोकस दिनचर्या पे बहुत सॉलिड हो, क्योंकि आप पे बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं घर परिवार का पालन पोषण करने के लिए, और समय तो लिमिटेड ही है हम सबके पास। अगर एक एक दिनचर्या को बड़ी निष्ठा से आपने नहीं साधा, नहीं अपनाया जीवन में, तो रोज़ आपको समय नहीं मिलेगा साधना के लिए, परमात्मा को याद करने के लिए। और अगर इस दिनचर्या को आपने ठीक से फॉर्मलाइज कर लिया, बिठा लिया जीवन में, तो आप देखोगे हर रोज़ आपको कुछ क्षण मिल जाएंगे जब आप भीतर की डुबकी लगा सकते हो, योग कर सकते हो, ध्यान कर सकते हो बिना किसी ऑपोजिशन के। तो रोज़ का एक नियम दिनचर्या से जुड़ा हुआ, और ये हर महीने का एक नियम, और ऑपोजिशंस का ऑपोजिशन ना होने का नियम, इन तीन चीज़ को साधोगे तो यही घर, यही परिवार जो आज ऑपोजिशन में है, कल सपोर्ट में आ जाएगा। करके देखें, मुझे लगता है कि This formula works.